हेलो स्टूडेंट्स, बहुत स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम रहती है कि कैसे कैलकुलेट किया जाए Net charge. यहाँ जो दिया हुआ है net charge on amino acid और polypeptide chain at same pH, same pH, ये सेम pH लिखा हुआ है, ये कैसे कैलकुलेट किया जाए। तो थोड़ा प्रोटोनेशन डीप्रोटोनेशन का कम, अ, कंसेप्ट आपको पता ही होगा कि जब ऑक्सीजन या सल्फर रहता है तो डीप्रोटोनेशन पे, डीप्रोटोनेशन पे हम लोग निगेटिव चार्ज करते हैं, और अगर इनका प्रोटोनेशन होता है, प्रोटोनेशन, तो हम इसको ज़ीरो चार्ज में लेके आते हैं। ये प्रीवियस मैंने बहुत पहले बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है, आप लोग जानते होंगे इसको, या यूट्यूब पे लेक्चर इसका पढ़ा हुआ है वो भी देख सकते हैं। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन अगर रहता है तो डीप्रोटोनेशन होगा तो यहाँ पे ज़ीरो चार्ज होगा, और प्रोटोनेशन होगा तो यहाँ पे प्लस चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज। अब यही देख लेते हैं कि कैसे कैसे इसको कैलकुलेट किया जाएगा, कैसे कंसेप्ट में समझेंगे इसको। जैसे मान लीजिए कि एक सिंपल सा अमीनो एसिड ले लेते हैं, ग्लाइसिन। सबसे सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन। अब ग्लाइसिन का अगर हम pH सेवन पे Net charge देखते हैं, pH सेवन पे, तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे, हम ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर लिख सकते हैं कि ज्यूटेरानिक फॉर्म में एन एच थ्री और यहाँ पे कार्ब अल्फा कार्बन और सी ओ ओ माइनस, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच। इसका जनरली हम लोग पढ़ते हैं कि इसका pH जो हम लोग लिखते हैं नाइन पॉइंट सिक्स और इसका pH हम लोग लिखते हैं टू पॉइंट थ्री। किताबों में अलग-अलग दिया हो सकता है। अब अगर इसको pH सेवन पे हम टाइट्रेट करते हैं तो ऑब्वियसली हम देख रहे हैं pH सेवन पे सी और एन टर्मिनल की बात जब करेंगे pH सेवन पे, तो pH सेवन पे अगर हम सी और एन टर्मिनल की बात करते हैं, चलिए इसको लेके आते हैं यहाँ पे, राइट। pH सेवन पे अगर हम देखते हैं, Net charge कैलकुलेट करते हैं, तो pH सेवन पे हमें पता है कि जो यहाँ, अ, सी टर्मिनल पे टू पॉइंट थ्री दिया हुआ है, यानी एच प्लस आयन यहाँ पे ज़्यादा होगा, यानी इसका डी प्रोटोनेशन होगा तो माइनस का माइनस ही रहेगा, माइनस वन। और P H, sorry, N terminal पे देखते हैं नाइन पॉइंट सिक्स है, यानी कि सोल्यूशन का pH कम है, यानी एच प्लस आयन यहाँ ज़्यादा होगा, तो ये हो जाएगा प्लस वन, तो Net charge तो हो गया ज़ीरो। ये तो आसानी से कैलकुलेट कर लेंगे। अब एक काम करते हैं, थोड़ा pH इन, अ, डिक्रीज करते हैं। डिक्रीज करेंगे, मान लीजिए इक्वल कर देते हैं टू पॉइंट थ्री के। टू पॉइंट थ्री पे अगर हमें pH कैलकुलेट करना है सी टर्मिनल और एन टर्मिनल का, तो एक चीज़ हम जानते हैं कि 2.3 पे यहाँ पे प्रोटोनेशन भी होगा। देखिए यहाँ पे प्रोटोनेशन क्योंकि सेम pH है, प्रोटोनेशन एंड डी प्रोटोनेशन दोनों होगा, तो दोनों दो के हाफ हाफ होने के चांसेस हैं, हाफ हाफ होने के चांसेस, हाफ प्रोटोनेट और पूरा, मतलब ये सी टर्मिनल जो है हाफ प्रोटोनेट और हाफ जो है डी प्रोटोनेट हो सकता है। ये प्लस चार, सॉरी सॉरी हाँ ये मैं हाफ हाफ बस लिख देता हूँ कि हाफ प्रोटोनेशन मतलब सी जितने भी मॉलिक्यूल होंगे ये सी टर्मिनल वाले यानी कार्बनिक टर्मिनल वाले, तो हाफ प्रोटोनेट होंगे और हाफ डी प्रोटोनेट होंगे। अब एक कंसेप्ट हमको पता है कि अगर प्रोटोनेशन होगा, अगर इसका सी टर्मिनल का प्रोटोनेशन होता है तो हमेशा ज़ीरो चार्ज आता है, और डी प्रोटोनेशन होता है तो माइनस वन चार्ज आता है। तो अगर हाफ डी प्रोटोनेशन होंगे तो हाफ, पूरे हाफ पे माइनस हाफ हो जाएगा यहाँ पे, मतलब पूरे सी टर्मिनल पे, और यहाँ हो जाएगा ज़ीरो। वैसे इसीलिए हम अगर यहाँ पे चार्ज लिख देते हैं ज़ीरो और प्लस माइनस हाफ, तो ये हो जाएगा माइनस हाफ, यानी कि सी टर्मिनल पे Net charge हो जाएगा माइनस हाफ। अब वही एन टर्मिनल का देखते हैं। एन टर्मिनल का अगर कंपेयर करेंगे तो 2.3 9.6 है, ऑब्वियसली यहाँ पे एच प्लस ज़्यादा है, इसका प्रोटोनेशन होगा। यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस हाफ और यहाँ लिख दिया है, यहाँ लिख दिया हमने प्लस वन, दोनों को ऐड करेंगे तो Net charge जो हो जाएगा वो हो जाएगा प्लस हाफ। यानी कि अगर इसके बराबर pH है, सी टर्मिनल के बराबर pH है तो हो जाएगा प्लस हाफ। वैसे ही अगर हम थोड़ा सा pH रेज करते हैं और इसका pH हम कर देते हैं, सोल्यूशन का pH कर देते हैं 9.6। अब 9.6 पे हमें देखना है सी टर्मिनल पे कितना होगा और एन टर्मिनल पे कितना होगा। तो 9.6, अब दोनों का देखिए इधर, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दोनों का pH जो है एन टर्मिनल और सी टर्मिनल दोनों का बराबर, सॉरी सोल्यूशन और एन टर्मिनल का इक्वल हो गया है। सी टर्मिनल का कोई टेंशन नहीं है। सी टर्मिनल पे हम देखेंगे कि यहाँ पे 2.3 है और यहाँ 9.6 है। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से तो सिंपल है, इसका डी प्रोटोनेशन होगा, सी टर्मिनल का डी प्रोटोनेशन होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन। अब एन टर्मिनल पे क्या होगा, एन टर्मिनल के हाफ जो होंगे, हाफ डी प्रोटोनेट होंगे, पता है हमें, और हाफ मॉलिक्यूल जो होंगे वो प्रोटोनेट होंगे, प्रोटोनेट। तो डी प्रोटोनेशन होता एन टर्मिनल का, डी प्रोटोनेशन होगा तो ज़ीरो चार्ज आएगा, क्योंकि नाइट्रोजन का डी प्रोटोनेशन ज़ीरो, और प्रोटोनेशन होता तो प्लस चार्ज आता। तो देख लीजिएगा यहाँ पे कि यहाँ पे जब हम बात करेंगे, यहाँ पे देख लेंगे हम कि ज़ीरो है, यानी कि ज़ीरो हाफ ऐसे होंगे जिन पे ज़ीरो चार्ज आएगा और हाफ ऐसे होंगे जिन पे चार्ज आएगा। देख लीजिएगा, ये मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, राइट, हाफ ऐसे होंगे जिन पे डी प्रोटोनेशन होने की वजह से ज़ीरो चार्ज आएगा, और हाफ ऐसे होंगे जिनका प्रोटोनेशन होने की वजह से प्लस चार्ज आएगा, यानी कि हाफ एन टर्मिनल वाले पे ज़ीरो चार्ज और हाफ एन टर्मिनल वाले पे प्लस वन, प्लस हाफ, इसलिए हम यहाँ लिख देंगे प्लस हाफ, दोनों को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस हाफ। ये आसानी से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। अक्सर स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम रहती है कि सर सेम pH रहेगा तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो ध्यान से कि यही कंसेप्ट आपको समझना है कि जब हमने ये कंडीशन लेके बताया था 2.3 और यहाँ पे भी 2.3, तो half of the C terminal will be protonated and half of the C terminal will be deprotonated. Protonation, protonation होता तो सी टर्मिनल का प्रोटोनेशन हमेशा जीरो चार्ज आता है, लेकिन डी प्रोटोनेशन होता है तो माइनस वन आता, तो हाफ will be deprotonated, इसलिए माइनस हाफ यहाँ लिख देंगे। और यही एन टर्मिनल पे क्या होगा, एन टर्मिनल से जब कंपेयर करेंगे तो यहाँ इक्वल है, यानी half will be deprotonation, half will be protonated. Deprotonation होगा तो हमेशा चार्ज जीरो आएगा, प्रोटोनेशन होगा तो प्लस हाफ आएगा, इसलिए दोनों को यहाँ पे प्लस हाफ ले लेंगे, क्योंकि हाँ प्लस हाफ ले लेंगे, इसलिए यहाँ पे ऐड करेंगे तो माइनस हाफ चार्जेस पे आ जाएगा। तो इसको और अच्छे से कैसे समझा जाए, एक क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन में देखिएगा यहाँ पे ध्यान से, क्वेश्चन में क्या पूछा है, एक डाईपेप्टाइड है आर्जिनिन प्रोलीन, pH 9 पे कैलकुलेट करना है और एक टेबल दिया गया है यहाँ पे, मतलब P K F alpha carboxylic group का एक का दिया हुआ है 1.3, I guess कि 1.3 है, हाँ 1.3, और एक का दिया है 2.0। अल्फा अमीनो ग्रुप का एक का दिया 9.0 और एक का दिया है 10.6, और पी के यानी साइड चेन का इसमें दिया हुआ है 12.5। तो अब हम क्या करते हैं, इसको हम सिंपली यहाँ पे लिख लेंगे, देखिएगा ध्यान से, थोड़ा सा इसको और ऊपर कर देते हैं कि हमें जगह और मिलेगा लिखने का, राइट। अब जो है सिंपली हम इसको देख लेते हैं, देखिएगा कैसे इसको कैलकुलेट किया जाएगा। राइट, हम लिख लेते हैं, देखिए इधर ज्विटर आयनिक फॉर्म में भी polypeptide को भी लिखेंगे, तो यहाँ लिख लेंगे एन एच थ्री प्लस और यहाँ पे लिख लेंगे आर्जिनिन। और आर्जिनिन के आर ग्रुप में हमें पता है पहले से ही, पढ़ा होगा आप लोगों ने भी, कि यहाँ पे गुआनिडिनो साइड चेन होती है और यहाँ पे एन एच ग्रुप होता है, इसलिए इसको भी एन एच थ्री प्लस में लिख देते हैं, क्योंकि इसका pH दिया हुआ है 12.5, ये भी लिख देते हैं। अब प्रोलीन है, तो प्रोलीन अब जब पेप्टाइड बॉन्ड बनता है तो यहाँ से डिहाइड्रेशन रिएक्शन होता है, यानी कि यहाँ इसका सी टर्मिनल मतलब आर्जिनिन का सी टर्मिनल और प्रोलीन का एन टर्मिनल, अब ये आयोनाइजेबल नहीं रहेगा क्योंकि ये पार्शियल डबल बॉन्ड यानी कि पेप्टाइड बॉन्ड बना लेते हैं।
अच्छा, प्रोलीन में कोई आर ग्रुप होता नहीं, आयोनाइजेबल आर ग्रुप होता नहीं है। आर ग्रुप होता है लेकिन वो प्रोटॉन लेने देने का काम नहीं करता, यानी आयोनाइजेबल नहीं है। लेकिन C terminal C O O minus रहेगा। और प्रोलीन का सी टर्मिनल देखिएगा, प्रोलीन का सी टर्मिनल दिया हुआ है, ये कार्बोक्सिलिक लिखा हुआ है टू पॉइंट ओ यानी टू पॉइंट ज़ीरो, तो यहाँ लिख दिया टू पॉइंट ज़ीरो, सिंपल इतना आ गया। अब हमें, अब हमारे क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि नाइन पॉइंट ज़ीरो पे कैलकुलेट करना है, तो ठीक है यहाँ लिख देते हैं नाइन पॉइंट ज़ीरो। और हमें यहाँ पे तीन आयोनाइजेबल ग्रुप दिख रहे हैं, एक, दो, तीन, तीनों को हमने यहाँ पे मार्क कर दिया, एक, दो, तीन, तीनों का हम कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पे वन लिख देते हैं, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री। अब वन पे चलते हैं कैलकुलेट करने, या वन पे लास्ट में चलेंगे, पहले थ्री से करते हैं। तो हमें सोल्यूशन जो दिया गया है उसका pH दिया है नाइन। अब अगर सी टर्मिनल से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे टू पॉइंट थ्री है, यहाँ से एच प्लस आयन रिलीज होगा, यानी कि यहाँ का डी प्रोटोनेशन होगा, यानी कि पी तीसरा जो आयनाइजेबल ग्रुप है वहाँ पे माइनस वन ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन का सी टर्मिनल का यानी ऑक्सीजन का डी प्रोटोनेशन माइनस वन होता है। अब हम बात करते हैं दूसरे की, यानी यहाँ से कंपेयर करेंगे तो अब देखिए यहाँ पे pH कम है, एच प्लस आयन ज़्यादा होगा, नाइट्रोजन का प्रोटोनेशन यानी कि यहाँ पे प्लस वन ही रहेगा, ठीक है, यहाँ हमने लिख दिया प्लस वन। अब ये जो नाइन है, अब इसका मेन जो आ गया इसका कंपेयर करते हैं इससे, क्योंकि क्वेश्चन में देख लीजिएगा आप लोग, क्वेश्चन में इसका pH दे दिया है नाइन पॉइंट ज़ीरो, हमने नीचे नाइन पॉइंट सिक्स एक एवरेज लेके किया था, लेकिन क्वेश्चन में जब दे दिया है नाइन पॉइंट ज़ीरो तो अब क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो हमें पता है कि half will be protonated and half will be deprotonated. जो प्रोटोनेशन होगा उन पे चार्ज आएगा प्लस वन, ठीक है, और जो डी प्रोटोनेशन होंगे उन पे चार्ज आएगा ज़ीरो, लेकिन हाफ प्रोटोनेटेड प्रोटोनेटेड होंगे, इसीलिए इसको लिख दिया जाता है प्लस हाफ। हाफ ही हाफ ही इसके प्रोटोनेटेड होंगे, सब प्रोटोनेट नहीं होंगे, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा प्लस हाफ। अब ऐड कर देते हैं, इससे इससे ये कैंसिल हो गया, अब Net charge हो जाएगा हो जाएगा प्लस हाफ, यानी कि आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी प्लस ज़ीरो पॉइंट फाइव। यही इसका आंसर होगा। अगर समझ में आ गया तो ठीक, नहीं समझ में आया तो ज़रूर बताइए क्या नहीं समझ में आया। अगर नहीं समझ में आएगा तो वीडियो फिर से रिवाइज करके देख सकते हैं। Thank you so much.